एसिडिटी के लिए आज मैं आपको कुछ घरेलू उपाय बताऊंगा जिसकी मदद से आप पुरानी से पुरानी अपनी एसिडिटी की समस्या को पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं। एसिडिटी के लिए सबसे अच्छी, सबसे कारगर जो औषधि है उसको बोला जाता है हरड़। आयुर्वेद के अनुसार हरड़ से अच्छा पेट के रोगों के लिए कुछ भी नहीं है। अम्लपित्त के लिए यह सर्वश्रेष्ठ औषधि है। छोटी काली हरड़ को आपको लेना है, इसका चूर्ण ले, पाउडर ले इसका, या हरड़ लेकर इसका बना ले पाउडर। दो ग्राम की मात्रा में लेना है इसको, छोटी काली हरड़ को, इसके चूर्ण को दो ग्राम लेकर उसमें दो सौ दो ग्राम की मात्रा में गुड़ मिला लें और दोनों को मिक्स कर लें। शाम के समय खाना खाने के बाद में इसको खा लें और ऊपर से पानी पी लें। इसके प्रयोग से एक हफ्ते के अंदर पुरानी से पुरानी आपकी एसिडिटी की समस्या पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। इसमें एक चीज का ध्यान रखें, जो गुड़ गुड़ का जो आप इस्तेमाल करें वो गुड़ पुराना हो, नया गुड़ ना हो। नया गुड़ उतना फायदा नहीं दे पाएगा। पुराने गुड़ का सेवन करें हरड़ के चूर्ण के साथ में मिलाकर, तो सर्वश्रेष्ठ आपको फायदा मिलेगा। खाना खाने के बाद ही प्रयोग करना है, इसका भी ध्यान रखें। एक सप्ताह तक लगातार करना है, ये जरूरी है। इसके अलावा एक सरल नुस्खा, जो लोग ये हरड़ वाला ना कर पाए तो आप दोनों समय खाना खाने के बाद में एक लौंग चूसते रहे इसको। जितनी देर आप इसको लार बनाकर पेट में लेते रहेंगे उतना ज्यादा ये फायदा करेगी। ये आपकी जो अम्लपित्त है, जो एसिडिटी की समस्या है, उसको ठीक करने में बहुत ज्यादा मददगार होती है। इस नुस्खे के साथ में चाय का प्रयोग आपको नहीं करना है। जब तक आपकी एसिडिटी खत्म नहीं हो जाती है तब तक आपको चाय का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। इसके अलावा एक नींबू का भी एक प्रभावशाली आपको उपाय बताता हूं, इसका भी आप उपयोग कर सकते हैं। नींबू का रस गर्म पानी में डालकर शाम के समय यदि आप पीते हैं तो इससे भी एसिडिटी खत्म होती है। इसके लिए एक कप गर्म पानी में एक चम्मच नींबू का रस मिला लें और एक घंटे के अंदर से तीन बार लें, कम से कम तीन बार, एक एक कप लेना है आपको। इसके लेने से आपको निश्चित तौर पर एसिडिटी की समस्या में फायदा होगा। तो ये था आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि जो लोग इस समस्या से पीड़ित हैं वो भी फायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।